सर मैंने कल current affairs पढ़ी थी, आज मुझे याद ही नहीं रही। सर एक हफ्ता पहले पढ़ी थी, याद ही नहीं है। और सर एक महीने का तो पूछिए मत, और एग्जाम का तो बिल्कुल ही मत पूछिए सर, क्या हाल होता है। मतलब एग्जामिनेशन हॉल में ऐसा लगता है कि जितने ऑप्शंस हैं वो एक जैसे हैं, और मैंने जो इतनी मेहनत की है वो आज मुझे क्या कहते हैं ना, मिट्टी में मिल चुकी है। सर कुछ याद ही नहीं आ रहा, ऐसा क्यों होता है सर? मुझे current affairs क्यों नहीं याद हो पा रही? क्या मेरे अंदर कोई समस्या है, मेरे अंदर कोई खोट है? नहीं, नहीं मेरे दोस्त, आपके अंदर कोई खोट नहीं है, आपके अंदर कोई समस्या नहीं है। ये एक जनरल ह्यूमन टेंडेंसी है जो कि एक आम बात है, ये एक आम समस्या नहीं है, ये एक आम बात है जो सभी के साथ होती है। बस कुछ लोग इस चीज को यहां पर सही तरीके से एक वेल ऑर्गेनाइज्ड वे में करते हैं और आप उस चीज को एक वेल ऑर्गेनाइज्ड वे में नहीं कर रहे, शायद इसलिए आपको दिक्कत आ रही है। अब इसी के ऊपर आज की ये वीडियो आपकी मैंने बनाई है। एक फैक्ट बताता हूं, क्या आपको मालूम है कि आपने कोई चीज अभी जो पढ़ी है उसको आपका माइंड 20 मिनट बाद तकरीबन 50% भूल जाता है, और यही परसेंटेज जैसे जैसे समय बीतता रहता है वो बढ़ता रहता है। और एक साल बाद वही चीज जब आप याद करने की कोशिश करते हो तो आपका जो दिमाग है वो उसमें से तकरीबन 95% उस चीज को भूल चुका है। 95% बिल्कुल डेड एंड, बशर्ते आपने उसको रिवाइज ना किया हो। अब ये आखिरकार 95% जो याद नहीं रहता है, ये एक नॉर्मल ह्यूमन बिहेवियर है, इसमें कोई गलती नहीं है आपकी। बस गलती वहां पर होती है सबसे पहले कि आप यहां पर अपने आप को यह मान लेते हो कि मैं इस चीज को याद नहीं कर पाऊंगा, या फिर आपने कोई चीज पढ़ी है, याद की है, उसको मैं भूल जाऊंगा। पहला पॉइंट है आपका कॉन्फिडेंस। कॉन्फिडेंस आपके अंदर बिल्कुल और बिल्कुल लो हो जाता है। आप ये सोचते हो, ये माइंड में रख लेते हो मैं इस चीज को भूल जाऊंगा, भूल जाऊंगा, ये बार-बार रिपीट करते हो। एक पॉजिटिव एटीट्यूड, पॉजिटिव थिंकिंग आपके अंदर नहीं डेवलप हो पाती।
आपने कोई एक पढ़ी न्यूज, ठीक है, आपने उसी वक्त माइंड में, आपके माइंड दो तरफ चला जाएगा उसी वक्त ही, ये तो याद हो जाएगा मुझसे, ये न्यूज मुझसे याद नहीं होगी, अरे मुझसे डेज याद नहीं होते, अरे मुझसे ऑबिचुरी याद नहीं होती। आपने पहले ही माइंड को एक बता दिया, सिग्नल दे दिया भाई साहब कि ये तो मुझे याद नहीं हो पाएगा, वहीं खत्म बात। सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको यहां पर करनी है, अपने अंदर एक कॉन्फिडेंस एटीट्यूड होना चाहिए, पॉजिटिव एटीट्यूड होना चाहिए, yes I can do this. होगा नहीं होगा बात की बात है, कॉन्फिडेंस करके सामने वाले को डराओ तो सही, क्यों नहीं डरा रहे हैं? Current Affairs आपको डरा रहा है, आप भी तो डराओ ना, आंखों में आंखें डाल के बात करो ना current Affairs से। मैं तुझसे नहीं डरूंगा, मैं तुझे याद करके छोड़ूंगा, ठीक है ना। पहला पॉइंट, कॉन्फिडेंस रखो, एटीट्यूड होना चाहिए पॉजिटिव वाला, मजेदार वाला। क्या दिक्कत है, कहां परेशानी है भाई? अब यहां पर पॉजिटिव एटीट्यूड आ गया, कॉन्फिडेंस भी आ गया। अगली पॉइंट, अगली पॉइंट यहां पर आते हैं हम, और वो आता है कि हर एक चीज को यहां पर किस तरह से हम रखें कि हमें यहां पर लंबे समय तक वो चीज याद रहे। इसको लिए मैं एक एग्जांपल लेता हूं आपके रूम का। अगर आप अकेले रहते हो तो I know आपके रूम की हालत क्या हो सकती है, कोई भी चीज बिल्कुल वेल ऑर्गेनाइज वे में नहीं पड़ी होगी, लेकिन अगर आप पेरेंट्स के साथ, मम्मी के साथ रहते हो तो बिल्कुल एक एक चीज एकदम सही जगह पे पड़ी होगी। जो टीवी का रिमोट आपको कभी नहीं मिलता वो बिल्कुल मिल जाता है। और ये टीवी का रिमोट का एग्जांपल लेता हूं, चलिए मैं, क्या होता है टीवी का रिमोट मिलता है कभी? नहीं मिलता ना। क्यों नहीं मिलता? कभी सोचा इसके बारे में? आपका रूम अगर वेल ऑर्गेनाइज्ड है, आपके रूम में जहां पर भी आपने रिमोट का एक जगह बना रखी है रखने की, अगर उसी जगह पर आप हमेशा रिमोट रखोगे तो आपको कभी भी वो चीज याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि मैंने रिमोट कहां रखा था। समझ गए मेरी बात? आपको क्या याद करने की जरूरत पड़ती है? क्यों? क्योंकि आपको पता है कि वो वहां पड़ा है, वो वहीं मिलेगा आपको। यहीं पर ही अगर आप अपने रिमोट को वहां नहीं रखते हो, अगर कहीं और रख देते हो तो आपको वो कभी याद ही नहीं आएगा। 90% लोगों को वो चीज याद नहीं आएगी मैंने रिमोट कहां रखा था, अगर आप उस जगह पे नहीं रखते हो जहां आप हमेशा एक रिमोट स्टैंड पर उसकी जगह बना रखी है। तो इसको कहते हैं ऑर्गेनाइज करना। Current Affairs को आपको ऑर्गेनाइज्ड वे में पढ़ने की यहां पर एक प्रोग्राम अपने अंदर इनबिल्ट करना पड़ेगा।
अब ऑर्गेनाइज से सर आप क्या समझते हो कि ऑर्गेनाइज का मतलब यह है कि मैं सारी की सारी ओबिचुरीज एक साथ पढ़ लूं, सारे के सारे स्पोर्ट्स की न्यूज एक साथ पढ़ लूं, क्या इसका मतलब यह है? नहीं, इसका मतलब यह नहीं है। ऑर्गेनाइज का मतलब है कि आपको current Affairs से जुड़ी हुई जो भी आप पढ़ रहे हो उसकी आपके माइंड में एक बिल्कुल सटीक इमेज बना देनी है। इमेज कैसे? आपका रूम है, आपके रूम की आपके माइंड में एक इमेज ऑलरेडी क्रिएटेड है। या फिर आप कहोगे सर वो अब तो मैं वहां रहता हूं तो इसलिए ऑब्वियस है वो तो इमेज क्रिएटेड ही होगी। चलो मैं किसी और के घर के भी लेके चलता हूं आपको। आप किसी गेस्ट के घर पे गए, आपको कहा गया रिमोट लिया लेकर आइए टीवी का, आप कहां जाएंगे सबसे पहले? टीवी के साथ नीचे स्टैंड होगा, आपको याद करने की कोई जरूरत पड़ी, किसी से पूछने की जरूरत पड़ी? नहीं ना। क्यों? क्योंकि आपने माइंड में वो इमेज है, आपका माइंड ये ऑलरेडी जानता है कि रिमोट वहीं होगा। आपने अपने रूम की एक इमेज बना रखी है, आपको माइंड को पता है कि रिमोट स्टैंड वहां पर है तो वहीं पर ही मुझे मिलेगा, वहीं पर टीवी है, वहीं पर ही मेरा मोबाइल स्टैंड है, वहीं पर मेरा चार्जर होगा, वहां पर मेरे कपड़े हैं, ये सब है। सेम इसी तरह से current Affairs को ऑर्गेनाइज्ड वे में करना सीखो, उसकी इमेज बनाना सीखो। इमेज से क्या मतलब सर? इमेज से मेरा मतलब यह है कि कोई भी चीज जब आप current Affairs पढ़ते हो, मैं एक एग्जांपल बताता हूं current Affairs का, जो न्यूज हमने पढ़ी आज, मैंने आपको पढ़ाई थी, वो पढ़ाई थी मैंने एक मुंबई महाराष्ट्र ने अपना एक प्लान बनाया, climate change, climate change plan बनाया, पॉलिसी बनाई, जिसके तहत उन्होंने यह कहा था कि सन 2050 तक मुंबई सिटी में हम जो कार्बन एमिशन है वो जीरो कर देंगे, जीरो कार्बन एमिशन, और इंडिया की पहली एक सिटी बन जाएगी, और इवन साउथ एशिया की भी। ये आपने न्यूज पढ़ी थी। अगर इस न्यूज को आप इस तरह से तो पढ़ी, उसी वक्त आपके माइंड में क्या आना चाहिए, उसी वक्त आपके माइंड में इसकी एक इमेज बन जानी चाहिए। आप कहोगे सर इमेज क्या, आप उस इमेज की बात कर रहे हो जो सभी टीचर न्यूज के साथ देते हैं? नहीं, मैं उस इमेज की नहीं बात कर रहा, वो इमेज तो उस टीचर के दिमाग की उपज है, उसने वो दे दी इमेज, वो तुम्हारे दिमाग की उपज नहीं है, वो तो तुम पर थोपी जा रही है इमेज। कोई भी चीज थोपोगे वो चीज याद थोड़ी ना रहेगी। वही बात है, current Affairs पढ़ा दी गई है टीचर के द्वारा, वो तो आप पे थोपी गई है, वो आपको याद थोड़ी ना रहेगी जब तक आप उसको याद करने की इच्छा नहीं रखते। आप उस इमेज को क्यों याद रखोगे, वो तो आप पर थोपी जा रही है। उस इमेज को नहीं, आपको ऐसी सिंपल इमेज को याद रखना है जो आपका माइंड लंबे समय तक रिटेन कर सके। Image in the sense, news आई थी महाराष्ट्र मुंबई, आपके माइंड में अगर मैं आपसे बात करूं मुंबई महाराष्ट्र से आप क्या समझते हो? यहां पर 10 लोग पूछे तो एक बंदा कहेगा गेटवे ऑफ इंडिया, एक कहेगा यहां पर ताज होटल, एक कहेगा सर एलोरा अजंता केव, एक कहेगा सर महाराष्ट्र का मैप इस तरह से है, मुंबई यहां पर इस तरह से है, एक कहेगा सर वो तो मैं जाता रहता रहता हूं।
किसी के माइंड में उसका एयरपोर्ट आ जाएगा, किसी के माइंड में बांद्रा नाम आ जाएगा, किसी के माइंड में आएगा सचिन तेंदुलकर वहां रहता है, किसी के माइंड में आएगा मूवीज वहां बनती हैं। आप सबके माइंड में जो भी चीजें आएंगी वो आपको मालूम है, वो सभी के माइंड में अपना अलग अलग आएंगी। तो वही चीज जो सबसे पहले आपके माइंड में आएगी वही चीज आपके पास जिंदगी भर आपके माइंड में आएगी। अगर आपने आज न्यूज पढ़ी मुंबई महाराष्ट्र क्लाइमेट वाली, तो क्या क्लाइमेट से क्या पहाड़, फॉरेस्ट, क्लाइमेट, आ वाह आएगा ना माइंड में। और मुंबई, मुंबई से रिलेटेड मैंने आपको बताया, दोनों चीजें कनेक्ट होगी। अब मैं डैम श्योर आपको कहता हूं कि भाई साहब पांच साल बाद भी मैं अगर आपसे ये सवाल पूछूंगा ना कि 2050 तक किसने बताया था कि कौन सी सिटी ने कहा था कि हम नेट जीरो कार्बन एमिशन हो जाएंगे, आप याद कर लोगे, आपको याद आएगा, देखना हंड्रेड परसेंट श्योर हूं मैं। और ये इमेज किसको बनानी है? इमेज आपको बनानी है, आप पर थोपी नहीं जाएगी। आपको जो इमेजेस दी जाती है न्यूज में वो तो आपकी मदद के लिए है, जरूरी थोड़ी ना आप उस इमेज को अपनी माइंड की इमेज से कनेक्ट कर पाओ। हो सकता है कईयों के माइंड में मुंबई महाराष्ट्र से रिलेटेड ठाकरे परिवार की इमेज आए, बाला साहब जी की इमेज आए, अंबेडकर जी की इमेज आए, जिसकी भी इमेज आपके माइंड में आ रही है, शिवाजी महाराज की इमेज आए। सो यहां पर आप अपने माइंड के साथ खेलना सीखिए। अब आप कहोगे सर इमेज आनी मतलब आएगी इमेज, यस आएगी, कोशिश कीजिए। और सर इसमें टाइम नहीं लगेगा, ये तो फिर मुझे current affairs टाइम लग जाएगा और देरी लग जाएगी। नहीं, देरी नहीं लगेगी यार। जब ये सब चीजें इंस्टेंट होती हैं, ये चीजों को सोचने की जरूरत नहीं पड़ती आपको माइंड में। अगर कोई मिसाइल का परीक्षण हुआ है तो आपके माइंड में उसी वक्त मिसाइल की इमेज छप जाएगी, तो ये चीज आ जाएगी, अपने आप माइंड में आती है। करके देखो, कोशिश करो, अपने आप एक क्रिएशन होगा और अपने आप ये चीज रिटेन रहेगी। इसको मेरा मतलब है कहने का कि ऑर्गेनाइज्ड वे में करो चीजों को। This is an organised systematic way. अगले पॉइंट पे चलता हूं। अगला पॉइंट यहां पर आपको एक और एग्जांपल, आप कहीं पर <coughs> निकले घूमने, बढ़िया हवा है, मस्त मौसम है, मस्त नजारे हैं, मस्त हवा चल रही है, पीछे बैठे हैं, आगे कोई ड्राइव कर रहा है और कोई, और आप पीछे बैठे, आपकी लहराती जुल्फें, खिड़की खुली, इंस्टाग्राम रील बनाई जा रही है।
अचानक कहीं रुके किसी रेस्टोरेंट में खाना खाने, रेस्टोरेंट, चेयर, टेबल, खाना बन रहा है, वेटर, बाहर बैनर, बोर्ड, रेस्टोरेंट की लाइट्स, कहीं पर भी सब आपके माइंड में आपको दिख रही हैं चीजें, ऑर्गेनाइज्ड हैं वो चीजें। चल पड़े वापस, रास्ते में बहुत सारे पेड़, बहुत सारी चीजें, कोई मंदिर दिख रहा है, कोई मस्जिद आ रही है, कोई गुरुद्वारा आ रहा है, चर्च आ रही है, कोई बिल्डिंग आ रही है किसी भी तरह की, कोई और होटल दिख गया। दोनों चीजें आपने देखी। मैं आपसे पंद्रह मिनट बाद एक सवाल पूछूँगा, मैं आपके साथ जा रहा हूँ, देखो मैं आपसे पूछूँगा, अच्छा यार अपने वो रेस्टोरेंट में जब गए थे तो अपने जब उतरे थे तो अपने किस तरफ गए थे, लेफ्ट साइड गए थे, राइट साइड में रेस्टोरेंट कहाँ था? अच्छा अपने जहाँ पर गए तो उसमें तकरीबन हॉल में कितनी चेयर्स पड़ी होंगी, कितने टेबल्स थे? आप तुरंत बता दो, हाँ यार तकरीबन दस से बारह टेबल्स पड़े थे, इतना हॉल था, अच्छा ये कलर था, अच्छा वो लाइट्स ऐसी थी, कितनी सुंदर लाइट लगी थी अंदर यहाँ पर, याद है ना आपको? मैं आपसे दूसरा क्वेश्चन पूछूँ, अरे जब हम रास्ते में जा रहे थे तो यार वहाँ पर एक मंदिर आया था, वो किस भगवान का मंदिर था? हाँ यार मैंने मंदिर देखा तो था लेकिन भगवान मुझे याद नहीं। और कई तो ये सोचेंगे अच्छा मंदिर आया था, हो सकता कईयों का जवाब ये अच्छा मंदिर आया तो मैंने देखा नहीं, अरे तुम बाहर तो देख रहे थे खिड़की से, अरे यार पता नहीं क्या हो गया, मैंने देखा नहीं। यहाँ पर ये चीजें क्यों हुई हैं दोनों कारण समझना, ध्यान से समझना इस चीज को। जब आप यहाँ पर एक रेस्टोरेंट में बैठे थे तो आपका माइंड क्या था, स्टेबल था, your mind was stable. लेकिन यही जब आप यहाँ पर गाड़ी में जा रहे थे तो आपका माइंड स्टेबल नहीं था, आपका माइंड जो था वो बहुत ही ज्यादा स्पीड से चल रहा था। यही लेकिन अगर आप रेस्टोरेंट में बैठे थे तो आपका माइंड उतनी स्पीड के साथ नहीं चल रहा था। आपके माइंड की स्पीड और आपके माइंड की स्टेबिलिटी दोनों बिल्कुल एक सही लेवल पे थी, जबकि आप जब कार में थे तब आपके माइंड की स्पीड और स्टेबिलिटी उस लेवल पे नहीं थी जिसको आपका माइंड डाइजेस्ट कर सके। सेम चीज यहाँ पर current affairs में अप्लाई होती है। आप में से बहुत सारे लोग चीजों को जल्दी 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 करने के इच्छुक रहते हैं और इसी चक्कर में उनकी स्पीड की वजह से उनकी स्टेबिलिटी नहीं बन पाती और वो लंबे समय तक चीजों को याद नहीं कर पाते। इसका मतलब यह नहीं है कि सर फिर तो current affairs को आराम से पढ़ना चाहिए, दिन में छह घंटे लगा दूँ। नहीं बंधु, इस तरह से पढ़ो कि आप एक चीज याद कर रहे हो तभी याद जब हो जाए तब अगली चीज पे जाओ, भागो मत।
हो सकता है शुरुआत में एक दो दिन आपको ये चीज अलग लगे, ये चीज आपको थोड़ा सा टाइम ज्यादा लगाए, लेकिन जब दो दिन बाद तीसरे दिन करोगे तो अपने आप आपका माइंड और आपकी बॉडी उसको एडजस्ट, एडजस्ट कर लेंगे, अडप्ट कर लेंगे, और आपका माइंड और जो आपकी स्पीड है वो उस तरह से बन जाएगी कि आपकी जो टाइमिंग है जो पहले पढ़ने की थी उतने टाइम पे आप आ जाएगी। और इमेज के साथ इमेज बनी, स्पीड एक्यूरेट आई, एवरेज स्पीड बनी और आपका माइंड स्टेबल। अगले पॉइंट स्पीड स्टेबिलिटी जो मैंने आपको बताई, स्पीड बिल्कुल एवरेज मेंटेन करनी है, स्टेबिलिटी रखनी है। अभी भी ये वीडियो बहुत सारे लोग टू एक्स पे सुन रहे होंगे, सुन रहे हो ना? हाँ, तुमसे ही बात कर रहा हूं, टू एक्स वाले, ठीक है, टू एक्स पे सुन रहे हो ना? बताना कमेंट सेक्शन में किस किस ने इस वीडियो को टू एक्स पे सुना। बहुत सारे लोग इसको, उनकी तो ये इच्छा होती है भाई साहब ये टू एक्स ही के ऑप्शन है, ये तो फोर एक्स होना चाहिए, मैं तो फोर एक्स पे भी सुन सकता हूं। बहुत जल्दी है, बहुत जल्दी है ना, कहीं जाना है, ये तो वीडियो है यार, मतलब इसका कोई वैल्यू नहीं है आपकी एग्जाम पॉइंट ऑफ से, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जिनकी वैल्यू होती है, स्टिल आप उनको टू एक्स पे सुनते हो और वो वहां पर गड़बड़ हो जाती है। क्या आपको पता है कि कोई भी चीज जब आप सुनकर और देखकर दोनों को पैरेलल चलाते हो तो वो चीज आपको यहां पर बहुत अच्छे से याद होती है इन कंपैरिजन टू the जिसको आप केवल केवल पढ़ते हो। आपका माइंड जो है 75% तक चीजों को याद रख सकता है अगर आप सुन भी रहे हो और देख भी रहे हो, जबकि यही जो परसेंटेज है वो 40% तक पहुंच जाती है अगर आप केवल और केवल उसको पढ़ रहे हो। और यदि आप इसको यहां पर टू एक्स पे सुन रहे हो तो ऑब्वियस है वो 75% से तो नीचे ही जाएगा परसेंटेज, वो कहीं पर बीच में लटक जाएगा। तो इसलिए इस स्पीड को वहीं पर ही यूटिलाइज करो जहां पर वाकई में इसकी जरूरत होती है। हर एक जगह पर ये टू एक्स वाला फंडा मत अपनाइए, आराम से कंसेप्ट को सीखो, बाकी सब्जेक्ट्स में जैसे सीखते हैं हम, यहां पर भी सीखने की जरूरत होती है। Speed, stability. अगला पॉइंट, यहां पर काफी लोग बोलते हैं सर रिवीजन, सर रिवीजन मैंने किया लेकिन फिर भी नहीं हो रहा। अगर आप पहला पॉइंट कॉन्फिडेंस, दूसरा पॉइंट ऑर्गेनाइज, तीसरा पॉइंट स्पीड स्टेबिलिटी, इन सबको अगर अच्छे से अपना रहे हो और अगर आप यहां पर रिवीजन कर रहे हो, कैसे? एक दिन आपने current affairs की, उस चीज को एटलीस्ट एक दिन में पढ़िए जरूर, रात को सोने से पहले। अब आप कहोगे कि सर एक बार में तो मुझे याद नहीं होता, जो चीजें पहले बताई उनको अपना कर देखो, जरूर याद होगा, समय भी बचेगा आपका। हाँ, एक बार में याद करने का यह मतलब नहीं है पहले आपने तीन घंटे लगाए, दो घंटे लगाए और दूसरी बार फिर से आप दो घंटे लगा रहे हो उसकी रिवीजन में, नहीं, ऑब्वियस उसमें टाइम कम लगेगा।
करो। अब ये नहीं कह रहा कि हार्ड एंड फास्ट ही है कि दो बार ही करनी है, कईयों को हो सकता है तीन बार में समझ आए, लेकिन करनी जरूर है। और कोशिश करो कि अगले दिन, ये नहीं कहूंगा अगले दिन उसको फिर से तीन घंटे या दो घंटे दो, अगले दिन फिर से कॉपी पलटो ना, उस चीज को पलटो, एक बार ऊपर ऊपर से देख लो हेडलाइंस क्या थी, न्यूज क्या थी, बस इतना ही देख लो, काफी है। अगले दिन देखो तो सही, जब आप current affairs उस दिन की कर रहे हो, अगले दिन की फाइल ओपन करो, फटाफट उस दिन की देख लो, ऊपर ऊपर से हेडलाइन देख लो, बात बन जाएगी, बहुत सारी चीजें रिटेन रहेंगी। और तीन चार दिन बाद तो पूरा अच्छे से देख लो। अगर तीन चार दिन बाद का रूटीन नहीं बनता तो हफ्ते में एक दिन ऐसा रखो जिस दिन आपको केवल और केवल current affairs को समय देना चाहिए। ये मैं हमेशा बात कहता हूं कि आपको एक ब्रेक की जरूरत होती है, दिन में भी आप ब्रेक लेते हो, इसी तरह से आपकी डेली बेसिस पर जो आप स्टडीज करते हो उसमें भी आपको एक ब्रेक की बहुत नीड होती है, ब्रेक बहुत जरूरी है। अब आप कहोगे सर फिर current affairs से ब्रेक जरूरी नहीं है क्या? अगर आप कह रहे हो हाँ जरूरी है, लेकिन बंधु current affairs एक ऐसी चीज है जो कि यहां पर ऑनगोइंग रहती है, <clears throat> चेंज होती रहती है। अगर आप एक दिन में current affairs छोड़ते हो तो इसका मतलब आपने बैकलॉग क्रिएट कर दिया। अगर अगर आप मैथ्स में कोई भी टॉपिक छोड़ते हो, एक दिन आपने नहीं पढ़ा तो अगले दिन वही टाइम एंड वर्क का वही सेम कंसेप्ट आपको पढ़ना है। कोई ऐसा नहीं है एक दिन टाइम एंड वर्क का अलग कंसेप्ट था, अगले दिन अलग आ गया। वो एक मोनोटोनस, मोनोटोनस मेरा मतलब ऐसा नहीं है बोरिंग, मतलब एक स्टेबल है वो। यहां पर it is an ongoing continuous process है। तो अगर आप एक दिन भी छोड़ते हो तो अगले दिन आपके ऊपर डबल बोझ पड़ जाएगा। तो इसलिए it should be done on a regular basis, on a daily basis. और एक दिन वीक में ऐसा रखो जिस दिन बाकी सब्जेक्ट्स मत रखो, पढ़ो मत, और सिर्फ और सिर्फ current affairs को समय दो, पूरा दिन current affairs करो जिसमें आप पिछले पूरे हफ्ते की रिवीजन करो। समय मिलता है पिछले पूरे हफ्ते के क्विजेज लगाइए, समय मिलता है तो आप उससे पिछले हफ्ते, उससे पिछले महीने की, पिछले पंद्रह दिन की, जो जो आपने जैसे जैसे शेड्यूल फिक्स किया है वैसे वैसे current affairs को करो। और अगर आप करेंगे तो डेफिनेटली वो चीज आपको याद रहेगी, रिवीजन बहुत अच्छी आपकी हो जाएगी। और महीने बाद, पंद्रह दिन बाद एक शेड्यूल आपको बनाना पड़ेगा, उसका शेड्यूल बनाएंगे तो आप बिल्कुल सही तरीके से एग्जाम से पहले उस चीज को रिवाइज कर पाएंगे। अब यहां पर यह मत पूछिएगा कि सर कितनी बार करना चाहिए, उतनी बार करना चाहिए जितनी बार में आपका काम चल जाए, और उतनी ही बार करना चाहिए जितनी बार में आपको याद करने की नौबत बार बार ना आए, और उतना ही करना चाहिए जितना आपको याद रहे, मतलब उतने समय के लिए ही। आपको कोई छह महीने बाद जब एग्जाम देकर आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, तो उतने टाइम के लिए आपको चाहिए ना, ताकि एग्जाम में वो चीज याद आ जाए।
ठीक है, तो ये आपका अगला पॉइंट था कि revision should be done on a proper way. जब तक रिवीजन नहीं होगी तब तक जो पिछले पॉइंट्स हैं उनकी कोई वैल्यू नहीं रहेगी, और अगर रिवीजन, अगर पिछले पॉइंट नहीं किया और रिवीजन कर ली तब भी कोई वैल्यू नहीं है। I hope मेरे पॉइंट्स को आप समझ गए होंगे। और एक और चीज है, यहां पर आप जब अगले दिन से शुरू करोगे ना दोबारा से मैथ्स रीजनिंग इंग्लिश करनी, तो एक नए जोश के साथ होगा, देखना एक अंदर नया जोश आएगा कि हाँ यार, मतलब आज तो मुझे एक अंदर से इंटरेस्ट बन रहा है, आज मुझे करनी है। और डेली बेसिस पर रखो current affairs. नोटिफिकेशन आता है जब भी या कोई भी एग्जाम नियर आता है तब बहुत ज्यादा जोश बढ़ जाता है हमारा करने का चीजों को, लेकिन बीच में ना जो टाइम होता है ना उस टाइम बिल्कुल जोश ठंडा हो जाता है। हम शुरुआत तो करते हैं बड़े जोश के साथ, अरे मैं डेली करूंगा, फिर डेली नहीं करते हो आप, छोड़ देते हो। और वो जो छोड़ने की चीज है ना, 10-15 दिन 20 दिन आपने नहीं की current affairs, उसका प्रभाव अगले 10-15 दिन तक पड़ेगा और उस वजह से बाकी सब्जेक्ट्स पे आपका फोकस छूट जाएगा और आप टेंशन में आ जाओगे और ऑब्वियस है एग्जाम पे उसका बुरा इंपैक्ट ही पड़ेगा, कोई पॉजिटिव इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। अब आपको बहुत सारे लोग कहेंगे कि प्रीलिम्स है, मेंस की तैयारी क्या करनी है, प्रीलिम्स तो कर ले पहले। और आपने बहुत सारे ऐसे लोगों के वीडियोस भी देख लिए होंगे जिन्होंने कहा मैंने तो प्रीलिम्स के बाद किया था, मेरा तो एग्जाम क्रैक हो गया। एक्सेप्शनल केस होते हैं, उनका हो सकता है कि कुछ अलग केस हो, आपको क्या पता, हमें किसी के पर्सनल लाइफ के बारे में इतना ज्यादा नहीं पता। आप वो चीज कीजिए जो कि साइंटिफिकली प्रूवन है, जो चीज यहां पर फैक्ट है, जो एक्चुअल है। हो सकता है वो आपके ऊपर अप्लाई हो उनकी स्ट्रेटेजी या ना हो, इसलिए चीजों को समझो। एक बार फिर से बता देता हूं पॉइंट्स को। पहला, कॉन्फिडेंस जो आपके अंदर होना चाहिए कि मैं इस चीज को नहीं भूलूंगा। दूसरा चीज, वेल ऑर्गेनाइज्ड वे में इमेज बनाकर, मॉडल बनाकर, लाइक दी जैसे आप साइंस के स्टूडेंट हो, आप फिजिक्स केमिस्ट्री में प्रैक्टिकल करते थे, इंजीनियर्स हो, मॉडल्स बनाते थे कि नहीं बनाते थे, उससे ज्यादा याद रहती थी चीजें क्या नहीं, तो आपको वही मॉडल वही इमेज आपके माइंड में बनानी है, प्रोटोटाइप बनाना है माइंड में उस चीज का, उस न्यूज का। अगला point, Steve speed stability maintain करके चलो, बिल्कुल एकदम उतनी ही जितनी नीड है, ना ही ज्यादा तेज ना ही बिल्कुल कम। सेम वही चीज जैसे कछुआ खरगोश की कहानी थी ना, जिसमें कछुए ने अपनी नॉर्मल अपनी स्पीड से चल रहा था, लेकिन स्टेबिलिटी कंसिस्टेंट चल रहा था। अगर वो डर जाता, पहला पॉइंट था, अगर वो डर जाता कि खरगोश तो तेज है जीत जाएगा, तो वो चलता ही नहीं, वो रुक जाता, अपने आप बैठा रहता वो भी। लेकिन उसको पता था कि मेरी जितनी भी स्पीड है, मैं अगर उसके अकॉर्डिंग चलता रहूंगा तो मैं कभी तो रेस पूरी करूंगा ना। उसको यह नहीं था कि मैं जीतूंगा कि नहीं जीतूंगा, उसके लिए बाद की बात थी। उसने ये था कि मैं अपनी स्पीड के साथ चल रहा हूं, मैं स्टेबिलिटी चल रहा हूं, मैं कॉन्फिडेंस रखा हुआ मैंने, तो डेफिनेटली हो सकता है मेरे लिए पॉजिटिव रिजल्ट आए और उसके लिए पॉजिटिव रिजल्ट आए कछुए के लिए।
खरगोश वहां पर आखिरी मोमेंट पे सो गया, उस वजह से कछुआ नहीं जीता था। कछुआ इसलिए जीता था क्योंकि उसने कॉन्फिडेंस, उसने स्पीड, उसने स्टेबिलिटी को मेंटेन करके रखा, जो आपको भी रखना है। और फाइनली रिवीजन तो है ही है, रिवीजन वाला point is also must. Follow करना चाहते हैं इन पॉइंट्स को जरूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और जिसको भी फॉलो करने हैं अच्छे से फॉलो कीजिए, रिलीजियसली फॉलो कीजिए और बढ़िया तरीके से कीजिए। जो वो कहते हैं, जो टीचर समझाता है उसको समझिए, उसी तरह से करने का प्रयास कीजिए। सफलता आपको जरूर मिलेगी। शुक्रिया।